सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊँ कि एक लंबे अरसे के बाद, एक लंबे अंतराल के बाद में, और मैं नमस्कार बागड़ी जी, नमस्कार, बिल्कुल आप आ गए सही टाइम पर। तो मैं ये कह रहा था कि सबसे पहले तो ये कह रहा था मैं कि एक लंबे अरसे के बाद और मैं लाइव प्रोग्राम में आ रहा हूँ। नमस्कार मन मनमीत सोनी, प्रणाम राजेंद्र कस्बा जी, प्रणाम। अजी कुछ नहीं, ऐसे नहीं, नामवर जी तो हमारे बहुत प्रेरणा है नामवर जी, उनसे कहाँ हमारी कोई वो हो सकती है। प्रणाम एस भाग्यम शर्मा जी। तो एक अंतराल के बाद मैं आप लोगों से मुखातिब हो रहा हूँ। पिछले जो लाइव प्रोग्राम थे, ख़ास तौर से बोधि प्रकाशन के लिए जो पूरी एक सीरीज मैंने की, उसमें आप सब लोगों का बहुत प्यारा रेस्पॉन्स मुझे लगातार मिला। वो अपने आप में मेरे लिए बहुत लर्निंग एक्सपीरियंस था। जन सरोकार मंच को तो हम अपना ही मंच मानते हैं। इसमें दो तीन बार मैं प्रोग्राम कर चुका हूँ पहले, और इसके अलावा दूसरे दूसरे और उन पर किए थे। आप सब लोग जो युवाओं का एक बहुत अच्छा एक माध्यम दिल्ली से जो चल रहा था, वहाँ से भी जो मैंने प्रोग्राम किए, उसमें भी आप सब लोगों ने और ख़ास तौर से हमारे युवा रचनाकारों ने मेघा मित्तल के उन्मान में जिस तरह से शिरकत की, वो बहुत बहुत ही उत्प्रेरक था और उसमें भी मैंने काफ़ी तरह की हिस्सेदारी की। अभी उस पर मेघा कुछ और तरह का एक्सपेरिमेंट कर रही हैं और वो हमेशा नए नए प्रयोग करती रहती है मेघा, ये अच्छी बात है। और युवाओं में इस तरह का ये ये जज्बा होना बहुत ही स्वागत योग्य बात है। तो वो कुछ और तरह की चीज़ें कर रही है जिसको आप वहाँ जाके अनुमान के उस पर पेज पर देख सकते हैं, और हमें उम्मीद है कि वो भी एक प्रयोग एक अलग तरह का होगा। चेतन औदिच्य जी नमस्कार। चेतन भाई हमारे बहुत ही इस कहना चाहिए कि अलग अलग जो अनुशासन हैं, पेंटिंग, कविता और जो दूसरी चीज़ें, इस तो एक इस तरह से एक अंतराल के बाद में मैं आप लोगों के बीच में आ रहा हूँ। प्रणाम ममता जी, प्रणाम। अरे आप सुन रहे हैं तो चलिए मतलब ममता जी बताएँगे कुछ सार्थक बात हम कर भी पा रहे हैं। तो ये जो है देवेंद्र, हमारे मित्र देवेंद्र जोशी जो जन सरोकार मंच का ये माध्यम चला रहे, उनका आग्रह था बार बार कि आप ऐसे नहीं, आपको कुछ करना पड़ेगा और हमारे लिए तो आइए आप। तो फिर जो है मेरे पास दो तीन विचार थे बात करने के लिए, तो उसमें फिर ये एक विचार मैं लेकर के आपके बीच में आया हूँ। और ये विचार है जिसको आपको शेयर कर रहा हूँ। मेरे पास इसमें बहुत सारे सवाल आएँगे, तो मेरे पास उसके कोई बने बनाए उत्तर नहीं है, लेकिन मुझे उम्मीद है। नमस्कार राजेश कुमार जी, मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग उस पर सोचना शुरू करेंगे। और एक तरह का सोच विचार तो चलता ही रहता है, पर अभी तक जो सोच विचार चलता है, पहले मैं बता दूं कि हम लेखक की हैसियत पर बात कर रहे हैं। तो लेखक की हैसियत को लेकर के एक किस्म का सोच विचार तो चलता रहता है, पर वो बहुत अर्थवान नहीं बन पाता, एक फ्यूटाइल सी एक्सरसाइज होकर के रह जाती है। तो आमतौर पर आपने देखा होगा, ख़ासतौर से हमारे सीनियर जो राइटर्स हैं, चाहे वो किसी भी विधा में काम कर रहे हों, कविता में, कहानी में, उपन्यास में, वो कोसते रहते हैं कि लेखक की तो कोई पूछ ही नहीं है, कोई बखत ही नहीं है, समाज पूछता ही नहीं है लेखक को, सरकार नहीं पूछती है लेखक को, तो लेखक का कोई तो एक तो उस पर हम थोड़ा सा उसको, इस चीज़ को गंभीरता के उसमें लाने की कोशिश कर रहे हैं कि लेखक की हैसियत को लेकर के कुछ सोच विचार किया जाए। और जाहिर है कि हम हिंदी के संदर्भ में ये बात कर रहे हैं, हिंदी साहित्य के लेखक है तो उसका सीधा सा मतलब साहित्य से होगा। नमस्कार जगदीश बोरा जी। तो और हिंदी साहित्य से ही पूरी चर्चा संदर्भित है। और ये ख्याल मेरे को बहुत वर्षों से मेरे जेहन में रहा है, जो आपसे आज मैं शेयर कर रहा हूँ। और इस पर मतलब और चीज़ों पर मैं बात करता रहा हूँ, थोड़ा थोड़ा बात करता रहता हूँ, बात आगे बढ़ती रहती है, इस तरह से चलता रहता है। लेकिन ये जो एक मुद्दा है लेखक की हैसियत वाला, इस पर मैंने बहुत ही अंतरंग चर्चा में भले थोड़ी बहुत बात की हो, लेकिन औपचारिक रूप से इस पर कोई चर्चा नहीं की। पहली बार इस पर मैं चर्चा करने जा रहा हूँ आपसे। सोचा बहुत है मैंने इस पर, सोचा इसलिए तो बात कर रहा हूँ। तो ये ख्याल सबसे पहले मुझे आया जब मैं पढ़ ही रहा था और साहित्य में लिख नहीं रहा था, कुछ साहित्य पढ़ता था, और तब मुझे शैलेश मटियानी की एक किताब मिली, उसका शीर्षक ही है लेखक की हैसियत से।
तो उस किताब का शीर्षक यही है लेखक की हैसियत से। और पूरी किताब शैलेश मटियानी ने इसी पर लिखी है। और आप में से जिन लोगों ने शैलेश मटियानी को पढ़ा होगा, शैलेश मटियानी हमारे हिंदी के बहुत बड़े कथाकार रहे हैं। कुछ सालों पहले उनका निधन हुआ है और हिंदी के कथा जगत में एक अलग तरह का और और बड़ा सम्मानजनक नाम है। कौशल किशोर जी नमस्कार। नमस्कार दीनदयाल जी। तो वो जो है, विजय भाई नमस्कार। तो वो जो है, उनकी तब तक मैंने उनका कोई कहानी उपन्यास नहीं पढ़ा था, पहली किताब ही पढ़ी और मेरी उनके बारे में दिलचस्पी पैदा हुई। उन दोनों धर्म योग साप्ताहिक हिंदुस्तानी सब निकलते थे। मुझे लगता है मैं ग्रेजुएशन की क्लास एज में हूँ तब की ये बात है। तो मुझे उस उस किताब ने बहुत प्रभावित किया और उसके प्रभावित करने का जो एक बड़ा कारण था वो ये था कि दो तीन चीज़ें मेरी समझ में आई, है ना। उन्हीं दिनों मैंने मुक्तिबोध को थोड़ा सा जाना था और उस समय जो कवि सम्मेलन होते थे, कवि सम्मेलनों की परंपरा थी, बड़े बड़े कवि सम्मेलन होते थे उस समय। तो कवि सम्मेलनों के कवि भी मंच से कहते थे कविता पढ़ते हुए कि हम लोगों की क्या हैसियत है, देखो बेचारे मुक्तिबोध की ऐसे डेथ हो गई, है ना, इस तरह से निराला के बारे में कहा जाता था और वो मैं सुनता था। और फिर मैंने शैलेश मटियानी को पढ़ा। कविता माथुर जी नमस्कार। तो तो फिर दिलचस्पी उनके साहित्य के बारे में हुई। फिर मैंने पढ़ा उनका, तो कुछ उनके इस तरह की कृतियां हैं जिनमें वो खुद चित्रित हैं, पर खुद जो है इस तरह से नहीं है, वो अपने उसके पात्र भी हैं। बम्बई की पृष्ठभूमि पर उनके जो उपन्यास हैं, और फिर मैंने उनके बाद के पढ़े जो शैलेश मटियानी पहाड़ के रहने वाले थे, उत्तरा उत्तराखंड के, और वहाँ उनका बचपन गुजरा था। बहुत ओम नागर जी नमस्कार। बहुत मुश्किलों में उनका बचपन गुजरा था और वहाँ से फिर वो बम्बई चले गए थे। उनके तीन ही पड़ाव है ज़िंदगी के, एक अपना उत्तरांचल का, उत्तराखंड का, जहाँ वो पैदा हुए और बड़े हुए, ज़्यादा बड़े नहीं हुए थे वो अपने बचपन में ही, और बम्बई चले गए। और बम्बई में जो एक मीट मांस जो की दुकान पर, और उन्होंने मांस काटने का, छीलने का, साफ करने का ये वाला काम किया काफ़ी दिनों तक, लंबे समय तक ये काम किया। और ये काम किया तभी वो उनमें लिखने का जज्बा आया, लिखने लगे वो।
और वो लिखने लगे और धीरे धीरे आप देखिए कि ऐसे काम करते हुए फिर होटल वगैरह में बैरे का इस तरह का काम मटियानी जी ने किया। तो और उस समय वो थोड़े दिन बाद धर्मयुग जैसी पत्रिकाओं में छपने लगे, काम वो वही करते रहे। तो उन्होंने वो सब जो है अपने पहले फ़ेज़ में, लिखने का जो पहला फ़ेज़ था उनका, लिखने का फ़ेज़ इस तरह से उनका बम्बई पे पहले लिखा उन्होंने, और उसके बाद में जो है उन्होंने अपने जो जहाँ से आए थे उत्तराखंड पर लिखा, और तीसरे फ़ेज़ में इलाहाबाद में रहे वो ज़्यादातर। ममता जी के पास तो उनके भी बहुत संस्मरण होंगे। तो फिर वो वो फ़ेज़ है उनका लिखने का। इस तरह के तीन मुख्यतः फ़ेज़ है। तो उस बम्बई वाले फ़ेज़ में ही उन्होंने वो वो एक तरह के उनके जो महसूस करते थे वो नोट्स हैं उस पूरी किताब में, और नोट्स से वो किताब लिखी हुई है। और वो ये किताब ये बताती है कि अगर मैं लेखक नहीं होता तो इस ज़िंदगी की, जिस ज़िंदगी को मैं जी रहा हूँ, है ना, इसकी कहानियाँ कभी भी आप लोगों के सामने नहीं आती, है ना। तो ये लिखने ने ही, जो लिखने का मेरा सामर्थ्य था, या जिसको अपन बोलचाल में कहते हैं कि भाई इसके तो उसमें लेखनी में सरस्वती का वास है, है ना, तो ये जो है वो जो नहीं होती मेरे पास में, मतलब ये क्षमता नहीं होती, सामर्थ्य नहीं होती लिखने की, तो ये दुनिया, मेरे भीतर की दुनिया और बाहर की जो दुनिया से मैं लड़ रहा हूँ, ये कभी मैं आपके सामने नहीं ला सकता था। तो इसने मेरी एक हैसियत बनाई है, मतलब एक वजूद को, मेरे उनके अस्तित्व को एक अर्थ दिया है, उनके जीवन को एक अर्थ दिया है, उनके व्यक्तित्व को व्यक्तित्व को एक महत्ता दी है, वो महत्ता जो उनको इस रचनात्मकता से मिली। तो ये जो है हम मटियानी जी का उस समय मेरे को पढ़ा हुआ तो मेरे जेहन में बैठ गया, संचित हो गया। और जब जब लेखकों की बदहाली की और इस तरह की बातें उठती रहती हैं, हम सुनते रहते हैं, और मैंने कहा कि उसकी चर्चा कभी गंभीरता से नहीं की जाती, किया जाना चाहिए। तो मेरे को हमेशा शैलेश मटियानी याद आते, और फिर मैं हमेशा यही सोचता कि इस पर क्यों नहीं टिक करके लोग गंभीरता से बात नहीं करते इस विषय पर। नमस्कार रजनी जी, रजनी मोरवाल जी भी देख रही हैं प्रोग्राम।
कि आपने समय निकाला है। तो ये मेरे को ख्याल रहता था। तो मैं आपके सामने कुछ इसके जो पहलू हैं वो आपके सामने रख रहा हूँ और उससे हम सोचते चलेंगे, आगे बढ़ते चलेंगे और उसमें से मैं समझता हूँ कि काफ़ी सारे सवाल आएंगे हमारे उसमें और बहुत सारे सवालों के उत्तर नहीं होंगे। कुछ के तो सवालों के उत्तर उस चर्चा से निकल के आ जाएंगे, कुछ के उत्तर हमारे पास नहीं होंगे और उन उत्तरों को लेकर के हम आगे बढ़ना है, उन सवालों को लेकर के ही हमें आगे बढ़ना है। नमस्कार कुसुम बिष्ट जी। तो कुसुम बिष्ट भी उत्तराखंड से आती हैं। मैं आपके उत्तराखंड के बहुत बड़े लेखक शैलेश मटियानी से अपनी चर्चा शुरू कर रहा हूँ कुसुम जी। तो अब उस पर आते हैं कि ये जो हिंदी का लेखक है, तो एक आपने सुना होगा, अक्सर ये कहा जाता है कि नमस्कार सुब्रता जी, सुब्रता वात्स्यायन सुन रही है प्रोग्राम। तो ये जो सुब्रता जी जैसे, सुब्रता वात्स्यायन जैसे जो नए लोग हैं, आपके आपको ज़रूर सोचना चाहिए इस पर, क्योंकि लेखक की हैसियत में आपको ये इजाफा करना है। आप जो नई पीढ़ी की जिम्मेदारी है कि इसको क्या शक्ल देते हैं। तो जो कहा जाता है हिंदी के लेखकों में, कि ये कहते हैं कि हिंदी का लेखक तो पार्ट टाइम लेखक है, है ना। और जो इस पर थोड़ी बहुत चर्चा होती रहे, जो गॉसिप होती, गॉसिप के, के मोड में ही चर्चा होती है लेखक की हैसियत को लेकर के। नमस्कार भाई पूनम चंद गोदारा। देखिए काफ़ी पूनम चंद गोदारा सुन रहे हैं, काफ़ी युवा लोग सुन रहे हैं, अच्छी बात है। तो ये जो है उसके तर्क में ये बात कही जाती है कि हैसियत कहाँ से होगी हिंदी के लेखक की। हिंदी का लेखक तो पार्ट टाइम लेखक है, है ना। तो इसका मतलब उसकी प्रायोरिटी में लिखना होता ही नहीं है, है ना। वो कुछ और करता है, मुख्य काम तो उसका कुछ और होता है, और वो करते करते जो समय मिलता है उसमें कुछ लिख देता है, और जितना लिखता है उसके एवज में उसको जो मिलता है वो कम नहीं है। ये एक तर्क उसका दिया जाता है। तो एक मसला पूर्णकालिक लेखक का उठता है। अब जरा सा आप ध्यान करें कि पूर्णकालिक लेखकों की हिंदी में क्या स्थिति रही है। जिन शैलेश मटियानी का से मैं बात शुरू कर रहा हूँ, शैलेश मटियानी जिंदगी भर पूर्णकालिक लेखक रहे और आपका भी स्वागत लक्ष्मण रामानुज लड़ावाला जी और भाई ताराचंद शर्मा जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत प्रोग्राम सुनने के लिए। मुखर कविता जी, आपका भी। तो शैलेश मटियानी का बहुत संघर्ष भरा जीवन था, है ना। बम्बई का जीवन तो जैसे मैंने बताया, लिखने से उनके उनकी, जबकि उस समय बड़ी पत्रिकाएं थी जो अच्छा अच्छा पारिश्रमिक देती थी। धर्मयुग, साप्ताहिक हिंदुस्तान, कादम्बनी, बाद में फिर कहानी की पत्रिका सारिका, उससे पहले जो नई कहानियाँ करके जो पत्रिका थी, ये सब पारिश्रमिक देने वाली, पैसा देने वाली पत्रिकाएं थी जो लिखे हुए को लिखने पर पैसा देती थी। और उनकी अच्छी, मतलब बड़ा पाठक वर्ग था शैलेश मटियानी का, तो उनके उपन्यास अच्छे बिकते थे। इसके बावजूद उनका पूरा जीवन बहुत कष्टप्रद जीवन था। आखिरी दिनों में वो इलाहाबाद में जब रहे, थोड़ा थोड़ा सा जीवन सेटल हुआ था, तो उनके बच्चे की एक बदमाश ने हत्या कर दी और वो उसकी न्याय के लिए घूमते रहे और थोड़ा असामान्य हुए वो मानसिक रूप से और उनकी मृत्यु हो गई। तो एक मटियानी का जीवन हमारे सामने जो पूर्णकालिक लेखक थे, और और पूर्णकालिक लेखक बहुत कम अपवाद हैं हिंदी के, हिंदी में जो पूर्णकालिक लेखक जो फुल टाइम राइटिंग करते हैं, और उनका जो है जीवन बहुत कष्ट भरा रहा है, संघर्षों भरा रहा है। और वो कोसते रहे कि अपनी चॉइस को, अपने इस वर्ण को कि हमने पूर्णकालिक लेखक होना चुना, है ना, ये हमारी एक बड़ी भूल रही, है ना, ये हमें इस तरह का नहीं करना चाहिए था। एक आध लेखक इस अपवाद में निकलते हैं, उनका जरूर हमें याद करना चाहिए तुलनात्मक रूप से। जैसे मुझे मुझे या तो जानकारी कम होगी, लेकिन जितनी भी जानकारी है, निर्मल वर्मा को के बारे में मैंने नहीं सुना कि कोई वो बहुत लंबे समय तक कोई नौकरी वगैरह उन्होंने की। वो लिखते ही थे और यात्राएं करते थे और उनके पूरे जीवन में कहीं दैन्य नहीं है, है ना? और अपने जीवन के बारे में, अपने किसी इस तरह के रचनात्मक संघर्ष की तो बात करते हैं वो, लेकिन वैयक्तिक संघर्ष की उन्होंने कहीं कोई चर्चा की हो, इस तरह का हवाला नहीं मिलता है। तो एक तो जो पूर्णकालिक लेखक ही अपने आप में अपवाद है हिंदी में, और उन अपवादों में भी ज़्यादातर लेखक जो है एक तरह के उत्पीड़ित हैं उस चयन के लिए, और उसमें कोई अपवाद हैं तो अभी तो मुझे निर्मल वर्मा याद आ रहे हैं, आपको और कोई इस तरह से याद आए तो आप उसको जोड़ लीजिए उसमें, क्योंकि ये तो एक एक तरफा बातचीत है।
हाँ राम भाई, चलो आपको अच्छा लगता है, बहुत ही अच्छी बात है और आप सुन रहे हैं, है ना। आप, आपके कमेंट्स भी बहुत अच्छे होते हैं हमेशा, कमेंट देते रहिए आप। तो ये जो है, तो वो जो इस तरह के निर्मल वर्मा जैसी जो अपवाद है, वो हमें मतलब समझने में, स्थितियों को समझने में मदद करेंगे कि वो कैसे उस पीड़ा से पार पा सके। और मैं बिल्कुल इस पर आ रहा था पूर्णचंद गोदारा, आपने कहा राजस्थान में एक लेखक याद आते हैं हमें, है ना, जो पूनम चंद गोरा गोदारा अपने कमेंट से मुझे याद दिला रहे हैं, वो उसी अंचल से आते हैं जहाँ से पूर्णकालिक लेखक हमारे राजस्थान से थे। ये लेखक है यादवेंद्र शर्मा चंद्र, जो पूर्णकालिक लेखक थे। लेकिन गोदारा जी यादवेंद्र शर्मा चंद्र भी अपने इस स्थिति की शिकायत करते थे। हालांकि कंपेरेटिवली उन्होंने ठीक जीवन जिया, पर बहुत ठीक जीवन तो आप नहीं कह सकते उसको, पर वो हमेशा उस उनके बारे में ये कहा जाता है। और हमारे यहाँ उससे पहले पीछे जाएं तो डॉक्टर रागे राघव थे, उन्होंने जिद की, उन्होंने ये इस बात की जिद की कि मैं कोई नौकरी नहीं करूँगा। डॉक्टर रागे राघव उस जमाने में अंग्रेजी से पोस्ट ग्रेजुएट थे, एमए अंग्रेज इंग्लिश लिटरेचर से एमए किया था उन्होंने और अच्छे नंबरों से किया था। वो चाहते तो किसी भी यूनिवर्सिटी में उस समय काम कर सकते थे, बहुत प्रकांड विद्वान थे, हम सब जानते हैं। तो लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, मैं मैं पूरे पूर्णकालिक लेखक रहूँगा, है ना। तो वो रहे। लेकिन उनके जो आप देखिए कि जब वो बीमार हुए और उनको थोड़ी अलग तरह की बीमारी हुई जिसका बम्बई में बहुत महंगा इलाज हुआ और काफ़ी सफ़र उनको करना पड़ा। सुलोचना जी ने अपनी किताब में उस तरह का संघर्ष बयान किया है। तो वो तो एक इस तरह के परिवार से थे, राजाओं के पुरोहित थे, परिवार बड़ा था, तो उस तरह का सपोर्ट उनको मिल गई। पर उनका देखिए आप, बहुत छोटा परिवार था, पत्नी थी, एक बच्ची थी, सीमंतनी जी छोटी थी उस समय, तो उनको कितना कितना लिखना पड़ता था। तो उनके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने कंप्रोमाइज़ किया लिखने में। यादवेंद्र शर्मा चंद्र के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने कंप्रोमाइज़ किया लिखने में, है ना। और अभी जो राजेंद्र कस्बा याद दिला रहे हैं कि एक यशपाल थे उस तरह के लेखक और एक राजेंद्र यादव थे। हाँ, यशपाल ज़रूर थे उस तरह के, और उन, उन्होंने भी कभी अपने जीवन की इस तरह से व्यथा नहीं कहा कि उन्होंने चुना है तो उसमें उनको कोई बहुत कष्ट हो रहा है।
पर ये देखना पड़ेगा कि उनकी जो पत्नी थी वो कोई काम करती थी कि नहीं, है ना। जैसे दूसरा उदाहरण आपने राजेंद्र यादव का दिया है, तो मन्नू जी काम करती थी, मिरांडा हाउस में पढ़ाती थी। मिरांडा हाउस जो है दिल्ली यूनिवर्सिटी का बहुत शानदार कॉलेज है और उसमें वो प्रोफेसर रही हैं मन्नू जी। तो एक तरह का उनको एक सपोर्ट था, वो ये सब कर सकते थे जो वो कर रहे थे राजेंद्र यादव। लेकिन बेशक मतलब उनका भी मानना यही था कि मैं पूरा लिखूंगा, है ना। मन्नू जी से ही उनकी बहुत शुरुआती बात हुई तो, और मन्नू जी ने भी कहा कि आप ही करिए, है ना। तो हाँ राम ठीक करे आप, राहुल जी थे और विजयदान देथा थे। तो लेकिन विजयदान विजयदान देथा जिस तरह के संस्थान से जुड़े हुए थे, वो एक तरह से आपको समझाने के लिए कहूँगा कि मैं एक तरह से उनका अपना वो एनजीओ था, है ना, जिसको काफ़ी देशी विदेशी पैसा वैसा उस संस्थान के पास आता था। तो उस तरह का उनको संकट नहीं था। और राहुल जी जैसे, तो राहुल, बाबा नागार्जुन, ये एक, ये जो है, मैं अभी आगे इस पर बात करूंगा कि ये सिर्फ लेखक नहीं थे, ये एक्टिविस्ट थे अपने आप में। तो पर इस पर मैंने एक आइडिया दिया है आपको कि इस तरह से देखना हमें शुरू करना चाहिए। तो अब थोड़ा इस पर आते हैं कि क्या लिखना व्यवसाय हो सकता है, और जब लिखना व्यवसाय होता है, नमस्कार महेश पनाठा जी, दीपक सैनी जी नमस्कार। तो वो किस तरह का फिर वो व्यवसाय कहते हैं कि जब आप उसको व्यवसाय बनाते हैं तो फिर आप ये मत कहिए कि हमने कंप्रोमाइज़ कर लिया। वही जो डिबेट पे कर रहा हूँ, जो इनफॉर्मल डिबेट इसको चलती रहती है लेखक की हैसियत को लेकर के। पूनम चंद गोदारी करे कि हरीश बादानी भी पूर्णकालिक लेखक थे, पर गोदारा जी हरीश जी के बारे में भी कहा जाता है कि उन्होंने हवेलियाँ बेच दी अपनी तमाम, जो उनको जो पुश्तैनी जायदाद मिली थी अपने पहली पीढ़ियों से, जो जायदाद उनको उनको विरासत में मिली थी, वो उन्होंने उस तरह का जीवन जीने के लिए बेच दी, है ना। ये पूरा बीकानेर कहता है। तो पर मैं हरीश जी की दूसरी बात करूंगा, आगे आगे आऊँगा उस पर। तो अभी हम आ रहे हैं कि ये लिखना, फिर लिखने को कहते हैं जब आप व्यवसाय बनाते हैं, फिर आप जब कोई लेखक व्यवसाय बना लेता है इसको, तो फिर तो वो प्रोफेशनल राइटर है और वो लिख रहा है जिस तरह का उसको मिल रहा है काम और वो कर रहा है। तो ये जो है लक्ष्मण रामानुज लड़ी वाला जी ने एक पूरी लिस्ट दी है, जिसमें मैं देख रहा हूँ उसमें बहुत सारे जो नाम हैं, तो हमने बात कर चुके, तो वो नाम हमारे हिंदी के मंच वाले कवियों के नाम हैं, है ना। तो हिंदी के मंचीय कविता में बिल्कुल इस तरह की परंपरा रही है। पर नीरज जी नौकरी करते थे, है ना, नीरज जी पढ़ाते थे, और इनमें थोड़ा पता करना पड़ेगा इनमें कितने लोग, सोम ठाकुर, मुझे लगता है शायद सोम ठाकुर भी काम पढ़ाते थे, इस तरह कुछ था। तो पर फिर भी मंच की कविता एक दौर में बहुत पे करने वाली कविता थी। पर मंच की कविता को लेकर भी डिबेटन मैं वही तो बात कर रहा हूँ कि जब आप प्रोफेशन बनाते हैं उसको तो फिर आप फिर ये बात मत करिए, तर्क दिया जाता है कि ये बात मत करिए कि वो जो है कैसा लिख रहा है, फिर आप उसकी क्वालिटी की बात मत करिए। तो लेकिन वो डिबेट का हल नहीं होता, है ना। फिर कहते हैं कि भाई क्वालिटी की बात तो इसलिए करनी पड़ेगी ना कि वो एक कला है, वो अपने आप। और फिर उस डिबेट को आगे ले जाते हैं तो ये करते हैं कि हर व्यवसाय का अपना एथिक्स होता है, अपनी नैतिकता होती है, और हर व्यवसाय का अपना एक्सीलेंस होता है। कि एक टीचर है, एक शिक्षक है, तो उस, उस, उसकी शिक्षण में उत्कृष्टता होना चाहिए, है ना। तो और जितनी भी कलाएँ हैं, तो जब वो कला को अपना व्यवसाय बना रहा है तो उस कला में उसकी नैतिकता अपनी, तो कला में, कला की नैतिकता के मायने मतलब मोटे मोटे क्या है कि आप अनुकरण नहीं करें, आप मौलिक अपना सृजन करें वगैरह वगैरह, और उसमें एक उत्कृष्टता हो, एक्सीलेंस हो, तो उसकी मांग की जाएगी, है ना। क्योंकि ये इसके बारे में तर्क ये आता है कि ये इस विधा की जरूरत है, है ना। लिखना अपने आप में <laughs> ममता जी की टिप्पणी में आपको पढ़ देता हूँ, ममता कालिया, है ना, हमारी बहुत सम्माननीय लेखिका हैं। ममता कालिया जी कह रही हैं कि लेखन एक चौपट व्यवसाय है। आपको पता है हमारे जो बहुत सम्माननीय रचनाकार रविंद्र कालिया जी, जो हिंदी के बहुत बड़े कथाकार हैं, जिनके लिखे संस्मरणों ने धूम मचाई और नया ज्ञानोदय पत्रिका का जब उन्होंने स्वरूप बदल दिया, सबसे ज़्यादा युवा पीढ़ी उनकी शुक्रगुजार है कि युवा प्रतिभाओं को सामने लाए। तो ममता जी और रवि जी की जो जोड़ी थी, तो इनका भी लगभग राजेंद्र यादव मनु जी जैसे ही उन्होंने तय किया ना कि भाई मैं तो फुल टाइम लिखूंगा, और इन्होंने जिम्मेदारी ली ठीक है हम घर चलाने मदद करेंगे, हम नौकरी करेंगे। तो ममता जी ने नौकरी की इलाहाबाद में, और इन्होंने रविंद्र जी को बिल्कुल फ्री छोड़ा। तो उन्होंने बहुत तरह के काम किए, देखिए आप, है ना। उन्होंने प्रेस चलाया, पब्लिकेशन किए, किताबें छापी, अखबार चलाए, बहुत तरह के काम उन्होंने जीवन में किए। और उनका जी, और फिर वो उनके संस्मरण आप पढ़ेंगे तो वो सब चीज़ें आपको उसमें मिलेंगी कि किस तरह का। इसलिए ममता जी जो कह रही हैं कि लेखन एक चौपट व्यवसाय है, तो उसके खास मतलब है, है ना, उसको आप इस चर्चा में शामिल करिए। और उस मतलब को मैं बार बार रेखित कर रहा हूँ कि खुद लेखकों की अनुभूतियाँ इसको पूर्णकालिक काम चुनने के मामले में किस तरह करेंगे। और ये वो हैं राजेंद्र यादव या रविंद्र कालिया, ये उस तरह के लेखक हैं जिन्होंने अपने लिखने के एक्सीलेंस को लेकर के कोई कंप्रोमाइज नहीं किया जिंदगी भर, जिन पर कोई आरोप नहीं लगा सकता कि उन्होंने अपने लिखने में, अपने विचारों में, है ना, अपनी जीवन शैली तक में कोई परिवर्तन किया हो।
तो इस रूप में ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। तो इसके तर्क में कहा जाता है कि लेखन एक कला है और इस कला में इसलिए उसकी उत्कृष्टता बहुत ज़रूरी चीज़ है, वो उससे अनिवार्यता जुड़ी हुई है और इसलिए इसमें उस तरह का कंप्रोमाइज़ करने की गुंजाइश ज़्यादा नहीं है। तो ये इस विधा की प्रकृति के साथ जुड़ी हुई चीज़ है। तो अब आप देखिए कि पूर्ण लेखन में पूर्णकालिक होना और कितना चुनौतीपूर्ण हमारे सामने हो जाता है कि आपको उस विधा की प्रकृति को भी समझना है, उसके पूरे एथिक्स के साथ में चलना है, प्रोफेशन अगर बनाते भी हैं तो, और फिर उसमें एक्सीलेंस की आपसे अपेक्षा की जाती है। तो एक ही चीज़ है। अब थोड़ा हैसियत को देख लें, हैसियत का मतलब क्या निकलता है। ये तो लेखक की बात हुई है ना, लेखक लेखन इसकी बात की अपन ने। थोड़ा हैसियत की बात करें, हैसियत से अपना मतलब क्या है? तो हैसियत के जो शब्दार्थ हैं वो आप सब जानते ही हैं। उसका मतलब है, अंग्रेजी में बोलते हैं स्टेटस, और स्टेटस की सीधे सीधे हिंदी होती है स्थिति। फिर उसको पद पद से, प्रतिष्ठा से, इससे जोड़ना पड़ता है। ये महेश पुनेठा जी, मैंने बात अपनी मटियानी जी से ही शुरू की थी, शैलेश मटियानी से। महेश पुनेठा जी आप लोग जानते होंगे कि शिक्षा और साहित्य में बहुत सक्रिय हैं। एक पूरा अच्छे शिक्षकों का एक नेटवर्क चलाते हैं उत्तरांचल में, उत्तराखंड में। और जाहिर है वो कह रहे हैं कि शैलेश मटियानी के बारे में आप क्या कहेंगे, तो मैं उनको ये बता रहा हूँ कि हमने बात ही वहीं से शुरू की थी मटियानी से। और ये ये जो सब्जेक्ट है महेश पुनेठा जी, लेखक की हैसियत, ये उन्हीं से लिया हुआ सब्जेक्ट है। उनकी जो प्रसिद्ध किताब है लेखक की हैसियत से, है ना, कहीं से वहीं वही संदर्भ आया। तो हैसियत से जो मतलब है, पद प्रतिष्ठा भी मतलब उसका लिया जाता है कि हैसियत से एक पोजीशन है ना, प्रेस्टीज है ना, स्तर, स्तर से मतलब लगाते हैं कि उसका जीवन स्तर क्या है, किस तरह का स्तर है उसका। तो इसके जो है अब और अब इसका जो जो हैसियत का हमेशा एक संदर्भ होता है, है ना, हैसियत किसी संदर्भ में आकी जाती है और एक क्या कई संदर्भ इसके हो सकते हैं। जैसे कि समाज में उसकी हैसियत क्या है, है ना? व्यवसाय में उसकी हैसियत क्या है? व्यवसाय करता है तो। लेखक हमेशा ध्यान रखिए आप, हम लेखक की बात कर रहे हैं। बाज़ार में उसकी क्या हैसियत है? मार्केट में क्या हैसियत है? मार्केट में एक हैसियत तो इससे लगाई जाती रही है हमारे समाज में काफ़ी वर्षों से कि बाज़ार उसको कितना उधार दे देता है है ना? जैसे प्रेमचंद जी की साख थी, प्रेमचंद लेखक थे और आपको पता वो बाद में नौकरी छोड़ करके वो पूर्णकालिक लेखक हो गए थे। और तब उन्होंने हंस निकाला, जो बाद में राजेंद्र यादव जी ने निकाला। तो प्रेमचंद जी की साख थी बाज़ार में तो उनको कागज़ हमेशा उधार मिल जाता था, ना? वो एक अखबार भी निकालते थे। तो मार्केट की साख, है ना? एक दूसरा मार्केट की मार्केट में जो हैसियत से मतलब है, उसकी मार्केट में किताबों की क्या स्थिति है है ना? आ, उसको कोई बात नहीं महेश जी, आप बाद में देख लीजिएगा। मैंने वहीं से बात शुरू की थी। तो लेकिन बाज़ार एक मुद्दा है, शुरू से रहा है हैसियत के मामले में, में बाज़ार, क्योंकि लेखक अंततः लिखता है लिखता है वो जो भी लिखता है वो चाहे कितना ही उस समय क्रिएटिव होता है वो, लेकिन अंततः आता है एक प्रोडक्ट की शक्ल में, एक उत्पाद की शक्ल में आता है, किताब के रूप में आए या वो उसने कोई रचना किसी पत्रिका के लिए भेजी है तो वो पत्रिका में छपेगा, तो पत्रिका भी अपने आप में एक उत्पाद है और वो फिर आगे सर्कुलेट होती है, वितरित होती है, है ना, किसी नेटवर्क के जरिए वितरित होती है, कोई तंत्र उसमें मैकेनिज्म काम करता है, है ना। लेखक खुद लिख करके किताब खुद ही छाप करके तो आपको देने आएगा नहीं, है ना। तो मार्केट उसमें एक बड़ा एक फैक्टर काम करता है, मार्केट का अपना मैकेनिज्म उसमें होता है। तो और यश और कीर्ति क्या है ना, ये भी ऐसे से जुड़ी चीज़ है। तो हैसियत में ये कुछ माने जुड़े हुए हैं और इसमें से किसी को भी अपन कोई मुझे मुझसे छूट रहा है तो आप जोड़ सकते हैं, लेकिन इनमें से हटाना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि सब उसमें वास्ता रखते हैं। मंजुला बिष्ट जी, स्वागत है आपका। तो इसका मतलब ये हुआ कि अब हम वापस से दोनों शब्दों को बुला देते हैं, लेखक और हैसियत को, और इसको लेखक की हैसियत टर्म बना लेते हैं। एक पद, संयुक्त पद है लेखक की हैसियत। तो इससे साबित हो गया कि लेखक की हैसियत के जो संदर्भ हैं वो दो हैं मोटे तौर पर, है ना, दो आयाम है उसके। एक आयाम समाज है और यहाँ हम समाज में सब चीज़ों को शामिल कर रहे हैं एक बार जो ऊपर हमने जिसकी बात की है, क्योंकि यश और कीर्ति समाज ही में तो होती है यश और कीर्ति लेखक की, है ना। या बाजार है वो समाज का ही तो हिस्सा है, for the sake of society, है ना, ये मार्केट की अपनी उपयोगिता है। तो तो एक बड़ा जो आयाम है उसका लेखक की हैसियत का वो वो जुड़ा हुआ है समाज से। और दूसरा जो आयाम है वो जुड़ा हुआ है उसकी भाषा से, है ना। जैसे कि हिंदी का साहित्यकार है तो पूरा जो हिंदी भाषा का क्षेत्र है ना, यानी कि हमारे कई सारे हिंदी स्टेट जिनको हम हिंदी राज्य बोलते हैं, हम सब जानते हैं हिंदी राज्य कौन कौन से हैं, और पूरा वो हिंदी क्षेत्र है, उससे हिंदी बेल्ट बनता है। और हिंदी बेल्ट में जो साहित्य प्रचलित है है ना, उस हिंदी भाषी साहित्य की दुनिया में ए, उसकी कोई जगह है या नहीं है, है ना, किस तरह की, ये जो है एक उसकी हैसियत का एक संदर्भ यहाँ पे बनता है। अब हम इस संदर्भ में भी आ गए, थोड़ा सा और इसकी गहराई में हम उतरते हैं और डिटेल में जाते हैं इसके संदर्भ की। तो समाज अपने आप में एब्स्ट्रैक्ट धारणा है, है ना। हम बोलचाल, हम बोलने में समाज का उपयोग करते हैं, लेकिन समाज कहीं दिखता नहीं है। जब आप कहीं समाज को देखने जाते हैं तो आपको समुदाय मिलते हैं, है ना। पूरा समाज समुदायों में बटा हुआ है, कम्युनिटी यूनिट्स में बटा हुआ है, और सब समुदाय मिलकर के उसकी समाज की निर्मित करते हैं। समाज अपने आप में एक एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट है, एक अमूर्त अवधारणा है, और उसमें भाषा उस पूरे उसमें फैली हुई है। तो और हमें स्पेसिफिक स्पेसिफिक करना पड़ेगा, विशिष्ट करना पड़ेगा समाज के बीच में भी, जो है कल्चर है ना, संस्कृति है ना। तो संस्कृति, भाषा अंततः संस्कृति का यूनिट है, है ना, संस्कृति का एक कंपोनेंट है, है ना। और जो साहित्य है वो वो भाषा के अंदर होता है, क्योंकि भाषा उसका माध्यम भी है और भाषा उसका चालक भी है, चालक शक्ति भी है, है ना। तो वो उसको आगे लेके भी जाती है। और ये दोनों चीज़ें संस्कृति का कंपोनेंट है, कल्चर का कंपोनेंट है। तो वहाँ उसको, उसके हमें संस्कृति के दायरे में उसको देखना पड़ेगा। तो चूँकि जब साहित्य संस्कृति के दायरे में है भाषा के ज़रिए, तो लेखक जो भी फंक्शन कर रहा है, जो भी उसका फंक्शन है, जो कार्य है, प्रकार्य है लिखने का, है ना, वो एक कल्चरल फंक्शन है, एक सांस्कृतिक कार्य वो उसमें कर रहा है। तो और वो उस काम को फिर जो है सामने लाता है। वो पूरा सांस्कृतिक काम एक वो सांस्कृतिक परिधि में वो सामने आता है, जिसको हम अंग्रेजी में बोलते हैं पब्लिक डोमेन, है ना, या पब्लिक स्फीयर, है ना। हिंदी में उसका हिंदी अनुवाद होता है जनव्रत, है ना, जन क्षेत्र, इस तरह का। तो जो साहित्य का पब्लिक डोमेन कौन सा है, साहित्य पब्लिक डोमेन में किन जरियों से जाता है, किन माध्यमों से जाता है, है ना। पब्लिक लोगों के बीच, इसको सरल भाषा में कहें पब्लिक डोमेन को लोगों के बीच जाना उसको, है ना। तो उसके माध्यम क्या है बीच में जाने के, है ना। जो तो उसके माध्यम में आप देखिए कि साहित्यकार कहाँ कहाँ अपनी जो दखल अपना रख सकता है। आप देखते हैं कि कुछ सांस्कृतिक संगठन होते हैं, नाटक वाले जो हैं, रंगकर्मी जो हैं, उनके अपने संगठन हैं। इसी तरह से जो चित्रकार हैं, पेंटिंग करने वाले हैं, उनके अपने संगठन हैं। और इसी तरह से लेखकों के भी अपने संगठन हैं, है ना। हिंदी प्रदेशों में कम से कम तीन बड़े संगठन हैं हिंदी प्रदेशों में। तो और वो संगठन बहुत तरह की चीज़ें करते रहते हैं, है ना, एक्टिविटी करते हैं, बहुत तरह प्रोग्राम करते हैं, अपने सम्मेलन करते हैं, कॉन्फ्रेंस करते हैं, सेमिनार करते हैं। तो एक लेखक की सक्रियता वहाँ रहती है और सक्रियता उसकी छवि बनाती है, इमेज बनाती है, पब्लिक इमेज बनती है उसकी, मतलब पब्लिक इमेज लेखकों के बीच की इमेज, और लेखकों से कि लेखकों की इमेज से बाहर बाहर अतिक्रमण करने वाली इमेज, मतलब जो कॉमन पीपल में जो सामान्य जन है उनमें जो छवि उसकी बनती है। तो एक उसकी सक्रियता का क्षेत्र है। कुमार मुकुल जी प्रणाम आपको, नरेश जी नमस्कार। और दूसरा है पत्र पत्रिकाएं, मीडिया। पत्र पत्रिका के साथ आजकल ये मीडिया भी जुड़ गया है जिसमें मैं आपसे बात कर रहा हूँ। तो इनमें आप देखते हैं कि लेखक लोग काफ़ी सक्रिय रहते हैं और वो एक क्षेत्र है उनका पब्लिक डोमेन में जाने का। और एक असल क्षेत्र है ही किताबें, है ना, पब्लिकेशन, प्रकाशन जगत, है ना। जो प्रकाशन जगत तो लेखकों से अविभाज्य रूप से जुड़ा हुआ है, तो वो एक पूरा एक क्षेत्र है। और दूसरे कुछ इंस्टीट्यूशंस हैं, गवर्नमेंट पब्लिक इंस्टीट्यूशंस, है ना, सरकार के अपने। और देवेंद्र जी मुझे बताइएगा, आपके सवा आठ तो बजने वाले हैं, तो दस पाँच मिनट अपन इस प्रोग्राम को बढ़ा सकते हैं क्या, है ना, तो ये आप बताइएगा। नमस्कार डॉक्टर साहब, सत्यनारायण जी भी सुन रहे हैं आपको। और तो ये इनमें जो सरकारी उसमें हम जानते हैं कि जो एकेडमी है विश्वविद्यालयों में और दूसरे तरह के संस्थानों में इस तरह की जो स्पेस हैं जहाँ लेख लेखकों के लिए जगह होती है।
और कुछ दूसरे सांस्कृतिक जो जगह हो सकती हैं, कल्चरल स्पेस हो सकते हैं, जिनको अभी मैं भूल रहा हूँ, आप उसको जोड़ सकते हैं इसमें। तो ये एक जगह है जहाँ लेखकों का अपना एक दायरा होता है। अब जो और हम भीतर जाएं इसमें, ये तो एक हम बड़े गलियारे में आ गए ना, जो एक कल्चरल जो स्फीयर है और उससे वो जो पब्लिक डोमेन से जुड़ता है, जन क्षेत्र से जुड़ता है। अब हम और उसमें पिन पॉइंटेड करते हैं इसको, बिल्कुल उस पर जो मुख्य बिंदु है उस पर नज़र रखते हैं। वो है कि अंततः आपने देखा होगा कि जो साक्षात्कार आते हैं लेखकों के, तो उनमें हम सब जानते हैं धर्मवीर भारती बहुत बड़े रचनाकार हुए हैं, धर्मयुग के संपादक थे और बहुत उन्होंने महत्वपूर्ण किताबें लिखी हैं। उनका एक इंटरव्यू मुझे याद आता है जिसमें वो कहते हैं कि उनसे पूछा कि भाई लेखक के लिए सबसे मूल्यवान चीज़ क्या होती है, तो धर्मवीर भारती ने कहा कि एकांत। एकांत चाहिए लेखक को, सबसे मूल्यवान उसके लिए हुआ है, क्योंकि वो लिखता है एकांत में, है ना, उसको कंसंट्रेट, एकाग्र होना पड़ता है, एक अलग दुनिया में, भीतर की दुनिया में जाना पड़ता है, वो लिखता है। और अपने एकांत में जब वो लिख रहा होता है तो किसको संबोधित होता है, किसे एड्रेस करता है? तो हम और आप सब जानते हैं कि वो हम और आपको ही करता है, यानी कि पाठक को एड्रेस करता है। पाठक को लेख लेखक जो है अंततः, कोई भी रचनाकार अंततः, कोई भी कलाकार अंततः अपने पाठक को, अपने दर्शक को संबोधित होता है। ये उसका जो एक, जिसको कहते हैं ना कि साहब आपका जो बाजार की भाषा ही इस्तेमाल करके कहें तो आपका जो मुख्य टारगेट है वो क्या है, अंग्रेजी भूल रहा हूँ उसका, सोल टारगेट क्या है, है ना, मुख्य जो लक्ष्य है वो क्या है आपका, है ना, मुख्य जो जो क्लाइंट है, क्लाइंटेल है वो क्या है, है ना। तो वो जो है वो अंततः पाठक है उसका। और कुछ लोग कहते हैं, कुछ लेखकों को आपने देखा होगा साक्षात्कारों में, उनसे पूछा जाता है कि आप देखिए कि आपकी तो ज़्यादा पूछ नहीं हो रही है, आपको ये फलां पुरस्कार नहीं मिला, फलां आप उसमें नॉमिनेट नहीं हुए, वगैरह वगैरह। तो आपने सुना होगा वो कहते हैं कि मैं सब चीज़ों की परवाह नहीं करता, मैं सिर्फ अपने पाठकों की परवाह करता हूँ और मेरे पाठक मेरे को सम्मान देते हैं। तो जो पाठकों से जुड़ी जो चीज़ें हैं, उसमें आप देखिए कि इसका मायने क्या है कि लेखक का संबंध, उसकी हैसियत का संबंध इससे जुड़ता है कि उसके पाठकों को, उसके लेखन का विस्तार कितना है, उसका जो राइटिंग है वो उसका कितना एक्सपेंशन है, कितना विस्तार उसके राइटिंग का हो रहा है, कितने लोगों तक उसका लेखन पहुंच रहा है। इससे उसकी एक हैसियत का संबंध बनता है। दूसरा, पाठकों की प्रतिक्रिया क्या आती है, रेस्पॉन्स क्या आता है पाठकों का उसके लेखन को लेकर के, राइटिंग को लेकर के। ये चीज़ उसकी हैसियत में बहुत मददगार चीज़ है। और एक और इससे आगे चले जाएं तो कि वो अपने पाठकों को कितना प्रभावित कर पाता है, इन्फ्लुएंस कर पाता है, है ना। ये एक चीज़ को इसको आंका गया है। ये तीन बिंदु इस मामले में उभरते हैं। अब वो सवाल उठता है, अभी किसी ने कमेंट में कहा था कि साहब वेद प्रकाश शर्मा जो है लेखक थे और लेखन पर निर्भर थे और बहुत पैसा उन्होंने कमाया। तो यहाँ आके एक बात उभरती है वापस से कि ये जो पॉपुलर राइटिंग है, जिसको हम बोल, कोई चेतन भगत बात भी कर रहा था, है ना, कि चेतन भगत स्टार राइटर हैं। तो पहले तो मैं उनको बता दूं, शायद वो देर से जुड़े, कि हम हिंदी की बात कर रहे हैं। हालांकि चेतन भगत के स्तर को लेकर के, जैसे स्तर की मैंने बात की, एक्सीलेंस ऑफ राइटिंग, है ना, तो बहुत सारे लोग अंग्रेजी के ही नहीं हिंदी के भी चेतन भगत को बहुत एक्सीलेंट राइटर नहीं मानते, पहली चीज़ तो है। और दूसरे वो दूसरी बात है, अंग्रेजी में पूर्णकालिक लेखन पर निर्भर रहने में कोई समस्या नहीं है, वहाँ इस तरह कोई डिबेट नहीं है, क्योंकि वहाँ इस पर कोई डाउट ही नहीं है। पूर्णकालिक लेखक कोई रहना चाहे, अगर वो वाकई अच्छा लेखक है तो वो आराम से लेखन के दम पर जीवन अपना गुजार सकता है, ठीक ठाक। हम हिंदी की बात कर रहे हैं, तो हिंदी में जो पॉपुलर राइटिंग है उसमें जो है, उसमें भी देखिए आप कि मैं आपको बताऊं कि मैंने पढ़ना पढ़ने की शुरुआत ही उनसे की थी। लाइब्रेरी तक, जो जिस लाइब्रेरी में गंभीर किताबें मिलती हैं उस तक पहुंच बनाने में हमें कई साल लगे, और लिखने पढ़ने की भूख बहुत ज़बरदस्त थी। तो जो उस तरह के उपन्यास किराए पर देने वाली जो दुकानें होती हैं उनसे किराए पर लाते थे, पढ़ते थे, छुप छुप के पढ़ते थे। और ये कहानी जो मैं बता रहा हूँ आपके, हम बहुत लोगों की है, है ना, पूरे ऐसे लोग पूरे देश में मिलते हैं इस तरह पढ़ने वाले, जिन्होंने उस तरह की राइटिंग से शुरुआत की। और बाद में हमने उनके, उन लोगों की ज़िंदगी के बारे में पता किया। तो आप ये देखिए कि उसमें उसमें भी आज आप, अब अब उन अब उन पर बहुत रिसर्च हो चुका है, आप उनका जानना चाहें तो कि सुरेंद्र मोहन पाठक बड़े कामयाब राइटर हैं, है ना? लेकिन वो पूर्णकालिक लेखक नहीं रहे, उन्होंने नौकरी की है रिटायरमेंट तक, बाकायदा नौकरी की है है ना? और वो अच्छे लेखकों में से जो ठीक ठाक पैसा मिलता था और वो अनुवाद भी करते थे, है ना? उस समय जो गाइड पॉकेट बुक्स जो ट्रांसलेशन के लिए बहुत अच्छे पैसे देता था अंग्रेजी उपन्यासों को ट्रांसलेट करने के हिंदी में, उसके लिए उन्होंने अनुवाद किए। तो उनकी आत्मकथा दो खंडों में आ गई, आप पढ़ के देख लीजिए कि कितना संघर्ष उनके जीवन में रहा है। और दूसरे जो उनसे भी ज़्यादा पॉपुलर राइटर जब वो लिख रहे थे, उस ज़माने में हो चुके थे, ओम प्रकाश शर्मा और वेद प्रकाश काम्बोज, है ना। ओम प्रकाश शर्मा जब बूढ़े होने लगे तब जाकर उनका घर बन, अपना घर बन पाया मेरठ में, दिल्ली में नहीं बन पा, बनवा पाए, वो मेरठ गए, है ना। तो इस तरह उनमें से पाँच सात ही लेखक हैं और ये ये कामयाब लेखक माने जाते हैं ओम प्रकाश शर्मा वगैरह। नंबर एक बात तो ये है। और दूसरा मैंने बात की आपसे एक्सीलेंस की, तो वो पॉपुलर राइटर हैं, उनको बल्कि उनको तो साहित्य नहीं माना जाता, उनके पूरे लेखन को साहित्य का दर्जा ही नहीं है, है ना। और, और वो खुद भी इस बात को जानते थे, है ना। सिर्फ ओम प्रकाश शर्मा ने सिर्फ एक उपन्यास के लिए क्लेम किया कि इसको मैंने साहित्यिक दृष्टि से लिखा है, इसको साहित्य माना जाए। और वो हमारे बागड़ी जी सुन रहे हैं, इस बातचीत में बागड़ी जी शामिल है दिल्ली से, है ना। वो उनके वो उपन्यास उनके पास है बागड़ी जी के, वो कोशिश में कि वो फिर छप के आए। तो एक सिर्फ ओम प्रकाश शर्मा ने एक बात की। उनसे भी पूर्ववर्ती जो लेखक थे कुशवाहा कांत, उन्होंने सिर्फ एक उपन्यास का दावा किया कि साहित्यिक है, लाल रेखा, बाकी उपन्यास के लिए खुद दावा नहीं किया उन्होंने। तो इस तरह का उनका पॉपुलर जो राइटिंग है उसमें जो सबसे बड़ी जो चीज़ है वही है कि वो लिटरेरी जो जो एलिमेंट है वो उनके उस तरह के नहीं होते। सरलता के लिए मैं आपको एक चीज़ शेयर कर लेता हूँ, क्योंकि मैं थोड़ा आलोचना में भी काम करता हूँ, क्रिटिसिज्म में, कि आप उसको, हाँ, जी एस जी सी बागड़ी साहब ने उस किताब का नाम बता दिया है, दूसरा ताजमहल, है ना। ये ओम प्रकाश शर्मा की एक किताब है जिसके बारे में कहते हैं कि ये लिटरेरी किताब है मेरी एकमात्र, है ना। एक और एक सांवली लड़की पर लिखी, वो मुझे याद नहीं आ रहा, उसके लिए भी कहते थे वो वो उसको ढूंढिए आप बागड़ी साहब, उस किताब को मिल जाए तो। उस, वो जो उसकी नायिका है वो सांवली लड़की है। तो खैर ये मैं बात कर रहा था इसकी। तो पॉपुलर राइटिंग के बारे में मैं कह रहा था, आलोचक के नाते एक क्राइटेरिया आप खुद तय कर सकते हैं, छांट सकते हैं कि पॉपुलर राइटिंग में क्या कमी है और साहित्य में जो नहीं है, है ना। कि पॉपुलर राइटिंग में आप किसी भी बेस्टसेलर किताब को पढ़ लीजिए, उसका आपको दूसरी बार पढ़ने की इच्छा नहीं होगी।
है ना? बल्कि आपको कोई कोई प्रलोभन भी दे कि भाई मैं आपको ये कर दूँगा, एक पार्टी दे दूँगा, वगैरह वगैरह, आप इसको दोबारा पढ़ लीजिए तो भी आपको बड़ा मुश्किल होगी पढ़ने में। जबकि इस तरह की आप देखिए, ऐसे लोग मिलते हैं जो कहते हैं राग दरबारी को हम हर साल पढ़ सकते हैं, हाँ? श्रीलाल शुक्ल का जो है, और ऐसी बहुत सारी किताबें। तो ये जो है साहित्य की तासीर होती है, जो इस तरह के बहुत सारे एलिमेंट हैं, जो लिटरेरी एलिमेंट जो लिटरेचर को पॉपुलर, जो सीरियस लिटरेचर है उसको पॉपुलर राइटिंग से अलग कर दें, है ना। उसमें बहुत सारी चीज़ों को आप जानते हैं, इसलिए मैं ज़्यादा चर्चा में नहीं जा रहा, समय भी हो रहा है। तो आखिर में मैं फिर से कहता हूँ कि अब हम जो है वापस से लेखक की हैसियत को लाते हैं हिंदी के जो संस्कृति है हमारी हिंदी प्रदेशों के उसमें, तो पूरी हिंदी प्रदेशों की संस्कृति में देखिए कि जो आधुनिक कलाएँ हैं उनकी वो जगह नहीं बन पाई है। कुछ कुछ अब कुछ कुछ पेंटिंग की बनने लगी है, लेकिन उसमें भी बहुत सेलेक्टेड जो चुनिंदा पेंटर ही हैं जिनकी पेंटिंग बिक पाती है। थिएटर में कुछ कुछ दर्शक अब आने लगे हैं, एक सिनेमा को छोड़ करके। तो सिनेमा तो हिंदी सिनेमा एक तरह से हिंदी <laughs> का है भी और नहीं भी है, वो अलग बहस है, वो यहाँ का वो नहीं है। तो पूरी हमारी जितनी भी आधुनिक संस्कृति है, पुरानी संस्कृति को हमने छोड़ दिया है, पारंपरिक संस्कृति को, वो छोड़ के ही बहुत बड़ी गलती की है, है ना। और जो हमारी और जो आधुनिक संस्कृति है उसके लिए जगह समाज में बन नहीं पाई है। बहुत सारी चीज़ों के लिए तो स्वीकृति नहीं है, एक्सेप्टेंस ही नहीं है, इतनी बुरी हालत है, स्वीकृति नहीं है, एक्सेप्टेंस ही नहीं है उसके लिए। इसलिए बहुत प्रयोग हम बहुत कम कर पाते हैं, एक्सपेरिमेंट बहुत कम कर पाते हैं, डरते हैं कि पता नहीं एक्सेप्टेंस होगी कि नहीं होगी। तो जबकि कहीं ये भूल हुई है कि जो पारंपरिक से आधुनिक का दोनों विच्छिन्न है, उनका कोई आपस में रिश्ता हम जोड़ नहीं पाए, बनाए नहीं रिश्ता, बनाने की परवाह नहीं की हमने। तो एक तो वो बहुत बड़ी समस्या है। तो पूरा जो पब्लिक स्फीयर है, है ना, उसका उसमें जो कल्चर की उसमें मॉडर्न कल्चर और ट्रेडिशनल कल्चर के बीच में एक दूरी है, और मॉडर्न कल्चर अभी भी उस तरह की बड़ी स्पेस नहीं बना पाई है, और उसको बनाने के जतन भी नहीं हुए, है ना। उनके बनाने के लिए जो कोशिशें की जानी चाहिए थी, वो कोशिशें ये थी कि और जो हमारी परंपरा में है, जैसे आज़ादी के दौर में देखेंगे कि जगह बनती जा रही है, है ना। जो अखबार कलकत्ते से मतवाला हिंदी में निकल रहा है, कलकत्ता से जो जो बंगाली भाषी क्षेत्र था वहाँ से जो हिंदी में जो निकलता था मतवाला, पूरे हिंदी प्रदेश में पहुँचता था वो।
जो जमाना अखबार निकलता था, वो सब जगह पहुँचता था, है ना। इस तरह के जो चाँद पत्रिका सब जगह पहुँचती थी, है ना। अभी मैं पढ़ रहा था एक रिसर्च माधवी वर्मा पर, वो जिस पत्रिका में लिखती थी वो महिलाओं की पत्रिका थी और वो बहुत जगह पहुँचती थी, है ना। तो ये सब फैल रहा था। आज़ादी की लड़ाई के दौरान जब हिंदी फल फूल रही थी, साहित्य फल फूल रहा था, क्यों? आप देखिए कि सब साहित्यकार आज़ादी के आंदोलन में भी लगे हुए हैं, अपने सांस्कृतिक कामों में लगे हुए हैं, मतलब एक कार्यकर्ता की तरह से ही वो लोग काम कर रहे हैं। और जब आप में से किसी ने कहा राहुल सांकृत्यायन, तो मैं वो कह रहा हूँ कि राहुल सांकृत्यायन उस परंपरा से आते हैं। बाबा नागार्जुन, है ना, पूरे आप देखिए कि हिंदी प्रदेश में घूमते रहे, कहीं खा लेते थे, रुक जाते थे, उनके बच्चों ने कष्ट पाए, लेकिन बाबा नागार्जुन लगे रहे, है ना। तो बाबा नागार्जुन, है ना, वहीं से जो पूर्णकालिक लेखक और बिहार से पटना से, है ना, फणीश्वर नाथ रेणु, जिनकी हमने अभी जन शताब्दी के आयोजन अब तक होते रहे, तो फणीश्वर नाथ रेणु का देखिए, उन्होंने पटना की सड़कों पर डंडे खाए, है ना। उनका एक तस्वीर जो सिर से खून निकल रहा है, लंबे बाल थे रेणु जी के, है ना, खून निकल रहा है, तो वो तस्वीर धर्मयुग, साप्ताहिक हिंदुस्तान, ये सब इलस्ट्रेटेड वीकली इसके फ्रंट पेज पे छपी थी। तो ये जो है एक कल्चरल एक्टिविज्म, और वो हमारा छूटता गया है। उसके बाद का लेखक जो है, लेखकों ने भी ज़्यादातर ने देखा है कि आप देखिए कि यूनिवर्सिटी तब नहीं थी, यूनिवर्सिटी खुल गई, हिंदी डिपार्टमेंट खुल गई, है ना, सरकार आ गई, आज़ाद सरकार, सरकार ने अकेडमी बनाई, किताबों की खरीद शुरू की, है ना। लेखक किताब लिखता था और किताब प्रकाशक जो है मार्केट में दुकान पर उसको पहुंचाता ही नहीं था, सीधे खपा देता था और लाइब्रेरी में जाती थी, गोदा में पड़ी रहती थी, है ना। तो इस तरह से हमने मार्केट से लिंकेज, एक तरफ तो देखिए कि हमने जो पारंपरिक संस्कृति से जो आधुनिक जितनी भी कलाएं हैं उनका कोई रिश्ता नहीं बनाया, और दूसरा हमने अब तक कोई मार्केट लिंकेजेस बनाए नहीं, है ना। अभी महेश पराठा जी ने कहा कि जी जो पैसे दे दे के किताबें छपा रहे हैं इसका क्या है, है ना। तो आप ये देखिए कि इसलिए मैंने कहा, है ना, मैं उन सबसे भी ये गुजारिश एक तरह से कर रहा हूँ कि इस हैसियत पे इसलिए विचार करना ज़रूरी है, है ना, कि जिस तरह से हम खुद हमें एक्टिविज्म तो एक किस्म का हमें है कि हम इस फेसबुक पर अपनी किताब का डालते हैं कि हमारी नई किताब आई है, है ना, अमेजन का लिंक देते हैं या जिससे भी वो वितरित हो रही है पब्लिशर का नाम देते हैं, एक्टिविज्म तो है हमें, है ना। तो ये हमारे लिए व्यक्तिगत है, अपने लिए खुद के लिए एक किस्म का व्यक्तिवाद हमारे उस पर साहित्य जगत में हावी है, अपने लिए करते हैं, है ना। जो मैंने जिस पब्लिक स्फीयर की बात की, है ना, वो पूरा पब्लिक स्फीयर में जितने जितने तंत्रों की मैंने बात की, है ना, उनमें हम अप्रोच करते हैं तो बहुत वैयक्तिक तरीके से करते हैं। एक जो कलेक्टिव एक्टिविज्म है, जो सामूहिक जो सक्रियता है इस सब के लिए, वो हमने कहीं छोड़ दी है। और वो जो छोड़ दी है तो इसका प्रभाव हर लेखक की हैसियत पर पड़ रहा है। और इसका प्रभाव ये पड़ रहा है कि कोई प्रकाशक अब अब चूंकि सरकारी खरीद है, जब से ग्लोबलाइजेशन हुआ, नया तरह का बाजार तंत्र आया, उससे क्या हुआ कि सरकारों के बजट में कटौतियाँ शुरू हुई। और सबसे ज़्यादा पहले बजट, क्योंकि यहाँ हमारी कोई आवाज़ नहीं है, हिंदी लेखकों की, हिंदी रचनाकारों की आवाज़ नहीं है, हिंदी संस्कृति कर्मियों की आवाज़ नहीं है, तो उनको एक तो बजट पहले ही कम था, उस पर वो भी कटौती उनकी शुरू हो गई। तो उसकी कटौती शुरू हुई तो पुस्तकों की सरकारी खरीद थी वो कम हो गई। तो अब प्रकाशक रिस्क नहीं लेना चाहता, तो वो कहता है कि आप पैसे दे दोगे क्योंकि किताब विताब सरकारी खरीद हो नहीं रही, मार्केट में किताब बिकती नहीं है, तो वो जो है हम तो आपसे पैसे लेंगे। तो ये एक संकट खड़ा हुआ है। तो मैं वापस इस पे आता हूँ जो मैंने अपनी बातचीत के तीसरे हिस्से में जो बात की है कि जब तक हम पाठक को ध्यान में नहीं रखेंगे, आप पाठक को ध्यान में रखेंगे, पाठक को ध्यान में रख कर लिखेंगे और आपकी वेदना ये हुई कि मेरी ये चीज़ पाठक तक पहुँचे, तो आप पूरे उस जो मैंने पब्लिक स्फीयर का तंत्र बताया उसको आप इस्तेमाल करेंगे और पाठक तक पहुँचने की कोशिश करेंगे। और पाठक तक पहुँचते हैं, और अगर आप इस शिद्दत से लिखते हैं कि मुझे अपने पाठक के लिए लिखना है और मुझे अपने पाठक तक पहुँचना है, और आप पाठक तक पहुँचते हैं तो पाठक आपको सिर आंखों पर बैठाएगा। मैं आपको सिर्फ इस पर दो उदाहरण दे रहा हूँ। किसी ने यहाँ हरीश भादानी के लिए कहा था, हरीश भादानी ने कभी इस चीज़ की परवाह नहीं की कि मुझे क्या समझा जाए। उनकी बहुत इज्जत थी, उनके परिवार की बहुत इज्जत थी। उन्होंने अपनी एकमात्र पहचान का कवि कवि की पहचान को सामने रखा। और आप देखिए हरीश भादानी को उनके सुनने वालों ने, उनके पाठकों ने सर आंखों पर बिठा रखा है ना, आज तक वो हमारी स्मृति में छाए रहते। और दूसरे में अभी और उनके जो साथ के एक और रचनाकार हैं जयपुर के, है ना, वो अभी गुजरे हैं हमारे साथ से, डॉक्टर तारा प्रकाश जोशी। तारा प्रकाश जोशी आईएएस थे, है ना, भारतीय प्रशासनिक सेवा के अफसर थे, सुपर स्केल आईएएस से रिटायर हुए, है ना। और कभी भी उन्होंने अपने आईएएस को अपने कवि के ऊपर हावी नहीं होने दिया। वो कहते आईएएस क्या है, असल चीज़ तो कवि होना है।
है ना। तो उन्होंने अपनी कविता को, <clears throat> कवि को आगे रखा, कविता को आगे रखा, और उसका नतीजा ये था, और वो अपने एक एक जो है इस तरह से आप देखिए कि आपने देखा होगा इस तरह के रचनाकार आलोचकों की परवाह नहीं करते ज़्यादा, है ना। वो अपने पाठकों को ही आलोचक मानते हैं, है ना। उनकी दिलचस्पी पाठ की आलोचना में होती है कि मेरा पाठक क्या कहता है, और अपने जो अपने प्रिय लेखक से पाठक का लगाव भी अलग तरह का होता है, वो उनकी कमियां बड़े आराम से बताता है। आलोचक तो उनको, अगर अच्छे आलोचक है तो उनको और समृद्ध करने में मदद करते हैं, उनकी और व्याख्याएं करते हैं, नई नई व्याख्याएं, है ना, ये मदद करते हैं, है ना। तो ये जो है, आखिर में यही कहना चाहूँगा कि अगर हम अपने पाठक को, है ना, जो हमारा सोल, जिसको हम एकमात्र व्यक्ति जिसको हम संबोधित करते हैं, है ना, और अपने एकांत में जिसको संबोधित करते हैं, एकांत में एक आदर्श पाठक कि मेरा आइडल पाठक कौन होगा, है ना, उसकी एक छवि सामने रखते हैं, उसको अगर हम हमेशा याद रखते हैं, नहीं भूलते और उस तक पहुंचने की कोशिश करते हैं, तो आपकी जो वास्तविक जो हैसियत है, है जो कि आपकी चाहिए होती है, है ना। मैंने समझता कि बहुत धन दौलत और सबकी आपको आवश्यकता है, है ना, एक लेखक के नाते वो तो हमारी प्राथमिकता में उस तरह होना ही नहीं चाहिए, है ना। और उसकी अगर और है भी तो उतनी चीज़ें मिल जाती हैं आपको, है ना। आपको जो है हमारे इसमें मैं एक सिर्फ उदाहरण दे देता हूँ, आज की तारीख में मुझे उदय प्रकाश याद आते हैं, है ना, जो पूर्णकालिक लेखक हैं आज की तारीख में, है ना, जो सबसे ज़्यादा तवज्जो अपने, उनकी भी बहुत आलोचनाएं हो सकती हैं उदय प्रकाश की भी, ये नहीं करा, पर जिस चर्चा में एक, एक उदाहरण के तौर पर मैं सामने रखना चाहता हूँ, और वो <clears throat> अपने पाठकों की परवाह करते हैं, है ना, बहुत कम लिखते हैं और हवाई जहाज से यात्रा कर सकते हैं, है ना। तो मैं ये नहीं कहता कि सब उदय प्रकाश बन जाएंगे और या सबको बन जाना चाहिए, सबको अपनी तरह ही बनना चाहिए जो बनना चाहते हैं। लेकिन ये जो चीज़ है, मुझे लगता है कि इसका जो ये सूत्र है, और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये आप देखिए पूरी चर्चा से निकल के आ रहा है कि हमारा पाठक अंततः हमारी हैसियत तय करने वाला एक निर्णायक तत्व है और एक एक प्रमुख तत्व है। बाकी चीज़ें तो फिर अपने आप आ जाती है, बाकी तो आपको पाठक मिल गए आपको तो आपको पब्लिशर भी मिल जाएगा, आपको बाकी सब चीज़ें मिल जाएंगे, है ना, आपको पुरस्कार भी मिल जाएंगे, है ना। मिल गए ना हमारे सत्यनारायण जी को खूब सारे पुरस्कार, और कितना संघर्ष किया है, पर अब वो पाठक को अपने कितना प्यार करते हैं, है ना, ये तो आप सत्यनारायण जी को जो जानते हैं वो जानते, अच्छी तरह से जानते होंगे। तो ये ये हम, हमारे यहाँ से उदाहरण दे रहा हूँ आपको राजस्थान से, है ना। तो प्रोफेसर वो भी रहे, लेकिन कभी भी अपने प्रोफेसर को आगे नहीं रखते। तो ये एक चीज़, कुछ बातें थी जो आप मैं साझा करना चाहता था। अब कितनी आपको काम की लगती हैं, कितनी नहीं लगती हैं, या कुछ सवाल इसमें निकलते नहीं। और आप और भी कमेंट करेंगे, मैं तसल्ली से इनको पढ़ूँगा और आपको रेस्पॉन्ड करूँगा। मुझे अच्छा लगा लगा आपके कमेंट पढ़ करके। मैं आप सबका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ और धन्यवाद।